मेरी बेटी पाँच साल से काम कर रही है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, उसका पति भी गरीब है, मैं खुद गरीब थी इसलिए बेटी भी गरीब है। प्लीज़ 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 मैं ये कहती हूँ कि मेरी रिक्वेस्ट आप सुने। मैं बहुत दुखी हूँ, पाँच साल से फ्री काम कर रही हूँ। तो इधर ही सेंटर था, सेंटर को दूसरी जगह से नहीं आया हुआ था, इधर ही इधर ही बीस साल से जब से सेंटर खुला हुआ है इधर ही है। तो अब इधर से उठा के दूसरी जगह क्यों ले जा रही हैं? यही समझते हैं कि मैडम ने उन्होंने पैसे दिए इसीलिए पाँच छः दिन में ऑर्डर हो गया एकदम उसका ज्वाइनिंग पड़ गई जी। अब जाओ, हम गरीब हैं, हमारे साथ पैसे नहीं हैं, अब क्या करें, कहाँ जाएं, किससे मांगेंगे, उधार भी नहीं कोई देगा, गरीबों को कोई उधार भी नहीं देता, उनको पता कि ये वापस नहीं दे सकते हैं। इसलिए प्लीज़ गरीबों की मदद कीजिए, बस मैं और कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, गरीबों की मदद कीजिए बस।
वो बोल रहे थे कि आपको ऐसे नहीं काम होगा, आपको यहाँ पैसा देना पड़ेगा, पैसे के बिना कोई काम नहीं होता। तो सर मैं उस चीज़ में बारे में कैसे सोची जब जो वो चीज़ मेरे पास थी नहीं। अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं बात करती, अगर है ही नहीं तो मैं बात कैसे करूँ? एक डंकर जुड़ता है, दूसरे डंकर जुड़ता नहीं है, तो मैं कैसे वो बात बोलूँ? मेरे पास पैसे नहीं, मैं उस रास्ते पे किस लिए जाऊँ? जब चीज़ मेरे पास है नहीं तो मैं उस रास्ते पे जाऊँ क्यों? सर मुझे ये बताओ, हेल्पर में कौन से नंबरों की ज़रूरत पड़ती है? हैं? बोलते हैं उसके मेरे नंबर है टू हंड्रेड सिक्स, उसके हैं two hundred thirty six. Sir thirty number से यहाँ पे काम करना है ना, बच्चों का ही देखभाल करनी है, टीचर तो लगना नहीं है। तो अगर बच्चों का काम करना है, खाना बनाना है, बच्चों की देखभाल करनी है, वहाँ परसेंटेज की बात कहाँ से आ गई? ये इन्होंने इशू रखा है कि परसेंटेज है। सर मुझे परसेंटेज से कोई मतलब नहीं है, मैं यही बोल रही हूँ, बार बार बोल रही हूँ। मुझे पाँच साल से तब इनको नहीं दिखा कि परसेंटेज है या नहीं है। डॉक्यूमेंट्स तब भी तो मेरे लगे थे वहाँ पे, मैं कंटिन्यूज़ वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स दे रही हूँ, तब इन्होंने नहीं देखा कि इसकी परसेंटेज कम है या क्या क्या नहीं है। मेरे को पाँच साल से काम करते यहाँ काम कर रही हूँ, मेरे को मेरा आर्डर नहीं हो रहा है। एक लड़की दस दिन के आर्डर, उसका आर्डर हो जाता है, इसका मतलब ताजो मैम ने पैसे खाए हैं। मैं शरेआम बोलती हूँ, उसने पैसे खाए हुए हैं मैम ने, तभी मेरा क्यों नहीं हो रहा है? मेरे पास पैसे नहीं थे इसलिए, मैं गरीब बंदा हूँ, मैं कहाँ से पैसे दूँ सर? मेरे पास पैसे नहीं है। मेरा पति है, किसी की गाड़ी चलाता है, अपनी गाड़ी नहीं है, कितना पैसा कमाता है वहाँ से वो। मेरे पास जो जगह है वो भी मेरी माँ ने जगह दी हुई है, मैं कहाँ से लाऊँ, मैं कहाँ से पैसे दूँ सर? अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं उनको पैसे दे के आर्डर करवा ना लेती, पाँच साल तक मैं वेट करती क्या? तो सर वो सारा मसला पैसे का है। यहाँ पे पैसा चला, आर्डर दस दिन में हो गया, तो जो गरीब बंदा था उसके पेट में लत मार दी।
सरहदी ज़िला पुंछ के दरा दुनिया वार्ड नंबर दो में इस समय हम मौजूद हैं और हमारे पीछे ये आप मकान देख सकते हैं। इस मकान के लिए कहा जा रहा है, ये मालिक हैं यहाँ के, कि पिछले पाँच साल से यहाँ पे आंगनवाड़ी सेंटर था और इस आंगनवाड़ी सेंटर में एक महिला काम कर रही थी, इसी घर से ताल्लुक़ है जिनका। उनके मुताबिक पिछले पाँच साल से विदाउट सैलरी वो यहाँ पे काम करती रही एज ए हेल्पर और उनको ये कहा गया कि कुछ समय बाद आपको जो है परमानेंट किया जाएगा। मैं डिटेल में इनसे समझने की कोशिश करूँगा क्या मामला है और किस वजह से इनको कहा गया कि आप परमानेंट हो जाएंगे। मैम, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम जसविंदर कौर। सर मेरे को यहाँ पे फर्स्ट मई दो हज़ार उन्नीस से मैं यहाँ पे काम कर रही हूँ। सर मेरे को जब काम करते हुए यहाँ पे दस बारह दिन हो गए तो यहाँ पे जहांगीर सर सीडीपी जो थे वो यहाँ पे आए। उन्होंने मेरे को बोला कि देखो जैसे उन्होंने विज़िट किया, विज़िट करने के बाद उन्होंने बोला कि सुपरवाइज़र भी साथ आई थी उनके साथ, अमृत शर्मा। तो वो बोलने लगे कि ठीक है अभी आप काम करते रहो, अभी पी, जो पीओ साहब हैं उनकी पोस्ट खाली है क्योंकि वो ट्रांसफ़र हो गए, उनकी जगह पे अभी नया कोई आया नहीं है, तो जब वो आएंगे मेरा काम है लिख के देना, ऑर्डर तो उन्होंने करना है, तो कोई बात नहीं आप लगे रहो हो जाएगा। जस्ट वो चले गए यहाँ से। तो उसके बाद काफ़ी देर के बाद फिर मैंने वापस एप्लीकेशन दी और सरपंच को साथ लेके गई। सरपंच ने रेगुलेशन भी दी साथ में। तो उन्होंने बोला कि मैं वापस गई उनके पास, मैंने बोला सर ऐसी है, तो बोलते हैं अभी कोर्ट ऑफ कंटेक्ट लगा हुआ है। फिर बोलने लगे कि तीन सौ सत्तर का मसला बन गया। फिर उसके बाद कोरोना का कुछ हो गया था, तो ऐसे करते करते काफ़ी पीरियड निकल गया। मैं टाइम और टाइम उनके पास जाती रही, एप्लीकेशनें देती रही, रेगुलेशन देती रही, सर मेरा कुछ भी नहीं हुआ। वो बस यही मुझे लारे लगाते रहे, हो जाएगा हो जाएगा। वो होते होते पाँच साल निकल गए सर। उसके बाद सर मैंने उनको मैं वापस उनके पास एक बार फिर गई, तो मैं मैं गई एप्लीकेशन लेके, मैंने उनको बोला, फिर सरपंच जो मेरे मनो सरदार मनोहर सिंह जो हैं हमारे दरे के सरपंच, वो उन्होंने फ़ोन किया, बोलने लगे सर इस लड़की का क्या मसला है कि आप इसका ऑर्डर क्यों नहीं कर रहे हो? तो बोलने लगे नहीं ऑर्डर हो जाएगा। उनको भी यही बात बोली सरपंच सर को कि ऑर्डर हो जाएगा, कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तो हो जाएगा, आप एक काम करो, इसको एप्लीकेशन लिख के दो, साथ में इस लड़की को बोलो कि ऐसे मेरे ऑफिस में आए पूरी फाइल लेके, तो इसका मैं कर दूंगा, कोई बात नहीं। उन्होंने फाइल बना दी, तो मैंने बोला ठीक है हो गया। तो मैं उसके बाद वापस आई। फिर उसके बाद एक बार फिर मेरे को सर ने बुलाया, मेरे को बोलने लगे मैंने आपको रिटर्न में लिख के दिया है क्या? मैंने रिटर्न में लिख के दिया आपको। मैंने बोला सर ये क्या बोल रहे हो आप, आप तो मेरे घर में जाके विजिट करके मेरे को बार बार बोल रहे हो कि हो जाएगा, आप आप मेरे को बोल रहे हो कि रिटर्न। सर हम देहाती गांव के लोग हैं, अगर हमें ऐसे छल प्रेत आते हों तो हम आपसे लिखवा के लेते, ज़ुबान भी तो कोई चीज़ होती है बंदे की। तो मेरे को बोलते तू आगे से ऐसे ज़्यादा बोलती है ये वो, मैं चुप हो गई। फिर मैं वापस, फिर उसके बाद सर ने बोला ठीक है तेरा काम कोई बात नहीं, उस लड़की को बोलो कि काम करती रहे, जो यहाँ पे जो टीचर है उनको बोले कि उसको बोलो कि काम करती रहे हो जाएगा। मैंने बोला ठीक है हो जाए। वो बाद में ट्रांसफ़र हो गए वहाँ से, जैसे वो ट्रांसफ़र हो गए उसकी जगह दूसरी ताजो मैडम आ गई। तो फिर बोलने लगे कि आप क्या बोलो कि ताजो मैडम बोलने लगी ऐसा नहीं होता कि आप एक काम करो कि आप फार्म लगा दो। सर मैंने फॉर्म लगा दिया, जैसे उन्होंने बोला फॉर्मेलिटी लीगल जैसे वो था मैंने वो सब किया। सरपंच मेरे साथ गए, मैंने फॉर्म लगाया। फिर मेरे को बोलने लगे कि आप एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनाओ जिस पे आपके सरपंच के साइन भी हों, आपकी जो आंगनबाड़ी टीचर है उसके साइन भी होने चाहिए कि कम से कम इसको पाँच साल हो गए यहाँ पे काम करते हुए। सर वो मैंने बना जा, बना के रखा है। तो मेरे को बोलने लगी फिर हम आपको बुलाएंगे ऑफिस में, जब इंटरव्यू होगा हम आपको बुलाएंगे तो आप वो साथ ले आना। सर मैं वेट कर रही हूँ कि मेरे को बुलाया जाएगा। मेरे को कल पता चलता है कि उस दूसरी लड़की का आर्डर हो गया है। मेरे को पाँच साल से काम करते यहाँ काम कर रही हूँ, मेरे को मेरा आर्डर नहीं हो रहा है। एक लड़की दस दिन के आर्डर उसका आर्डर हो जाता है, इसका मतलब ताजो मैम ने पैसे खाए हैं। मैं शरेआम बोलती हूँ उसने पैसे खाए हुए हैं मैम ने, तभी मेरा क्यों नहीं हो रहा है? मेरे पास पैसे नहीं थे इसलिए, मैं गरीब बंदा हूँ, मैं कहाँ से पैसे दूँ सर?
मेरे पास पैसे नहीं है। मेरा पति है, किसी की गाड़ी चलाता है, अपनी गाड़ी नहीं है। कितना पैसा कमाता है वहाँ से वो? मेरे पास जो जगह है वो भी मेरी माँ ने जगह दी हुई है। मैं कहाँ से लाऊँ, मैं कहाँ से पैसे दूँ सर? अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं उनको पैसे दे के आर्डर करवा ना लेती, पाँच साल तक मैं वेट करती क्या? तो सर वो सारा मसला पैसे का है। यहाँ पे पैसा चला, आर्डर दस दिन में हो गया, तो जो गरीब बंदा था उसके पेट में लत मार दी।
आपसे डिमांड की थी किसी ने पैसे की?
नहीं सर, मेरे से किसी ने डिमांड नहीं की, लेकिन सब लोग बोल रहे थे कि पैसा खाना, आपको पैसा देना पड़ेगा फिर जाके आपका काम हो। मैं तो यही बोल रही थी सब सबके सामने मुझे अपने भगवान के आगे जान देनी है, मेरे पास तो पैसा था नहीं, तो मैं कहाँ से पैसे देती सर? मेरे को एक ढंग
क्या जिन जिन लोगों ने ये कहा पैसा आपको देना पड़ेगा तब आपका ऑर्डर होगा, क्या वो लोग डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते थे?
नहीं सर, वो वो ऐसे लोग थे, वो बोल रहे थे कि आपको ऐसे नहीं काम होगा, आपको यहाँ पैसा देना पड़ेगा, पैसे के बिना कोई काम नहीं होता। तो सर मैं उस चीज़ में बारे में कैसे सोची जब जो वो चीज़ मेरे पास थी नहीं। अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं बात करती, अगर है ही नहीं तो मैं बात कैसे करूँ? एक डंकर जुड़ता है, दूसरे डंकर जुड़ता नहीं है, तो मैं कैसे वो बात बोलूँ? मेरे पास पैसे नहीं, मैं उस रास्ते पे किस लिए जाऊँ जब चीज़ मेरे पास है नहीं, तो मैं उस रास्ते पे जाऊँ क्यों?
तो फाइनली आपका मैसेज क्या रहेगा डिप्टी कमिश्नर पुंछ के?
मुझे यही है सर से, मुझे डीसी साहब से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रही हूँ, सर प्लीज़ इस मामले की पूरी तहकीकात की जाए, क्या वजह है क्या नहीं। आप मौके पे आओ, गांव के लोगों से पूछो, ये लड़की को कितनी देर हो गई यहाँ पे काम करते, क्या यहाँ पे अफसर आते थे नहीं आते थे, कैसे इन्होंने किया। मैं यही यही कर बोलना चाहती हूँ सर, आप मेरे को मेरे सुनने में ये आ रहा है कि परसेंटेज कम है। सर मुझे ये बताओ, हेल्पर में कौन से नंबरों की ज़रूरत पड़ती है? हैं बोलते हैं उसके मेरे नंबर है टू हंड्रेड सिक्स, उसके हैं two hundred thirty six. Sir thirty number से यहाँ पे काम करना है ना, बच्चों का ही देखभाल करनी है, टीचर तो लगना नहीं है। तो अगर बच्चों का काम करना है, खाना बनाना है, बच्चों की देखभाल करनी है, वहाँ परसेंटेज की बात कहाँ से आ गई? ये इन्होंने इशू रखा है कि परसेंटेज है। सर मुझे परसेंटेज से कोई मतलब नहीं है, मैं यही बोल रही हूँ, बार बार बोल रही हूँ, मुझे पाँच साल से तब इनको नहीं देखा कि परसेंटेज है या नहीं है। डॉक्यूमेंट्स तब भी तो मेरे लगे थे वहाँ पे, मैं कंटिन्यूस वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स दे रही हूँ, तब इन्होंने नहीं देखा कि इसकी परसेंटेज कम है या क्या क्या नहीं है। मैं इस हिसाब से यही रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ सर हम गरीब बंदे हैं, हमारी मदद की जाए।
शुक्रिया। मैम आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अमृत कौर है।
थोड़ा आगे आ जाए। तो क्या कहना चाहते हैं आप?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये पाँच साल से मेरी बेटी काम कर रही है, ये गरीब है, मैंने इसको थोड़ी सी दो कमरों की जगह दी हुई है और इसका पति भी किसी की गाड़ी चलाता है, तो छोटे छोटे बच्चे हैं इसके, तो एक छोटी सी नौकरी मांग रहे हैं, वो भी काम कर रहे हैं पाँच साल से, पाँच साल का कुछ नहीं दिया इन्होंने, कुछ हेल्पर का कुछ भी नहीं दिया है, फ्री काम कर रहे हैं। फिर लास्ट में ये बार बार उधर कागज़ जमा भी कराती, सारा कुछ जाके उधर फार्म लगाती रही, उनके पास भी जाती रही, वो इधर भी आते रहे, सब कुछ जानते हुए भी फिर उन्होंने अगर ऐसा करते हैं तो किसी और को लगा के उसका ऑर्डर करके इधर भेजते हैं कि जा तू अब उधर अपना तेरा ऑर्डर हो गया, जाके उधर अपना काम कर। तो हम कैसे उसको इधर आने देंगे? पाँच साल के जो कर रहा है, किसी कुछ सारा फ्री का कर रहा है, फिर उसको किस आर्डर से उसको बाहर करके दूसरे को लगाने, लगाते हैं? वे मेरे घर से इधर सेंटर उठा के उसके घर में दूसरे मोहल्ले में पुजाते हैं। तो इधर के आदमियों को भी पूछ लो, सभी जितने बंदे हैं सभी को पूछ लो कि भाई इधर सेंटर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो हमारी क्या गलती है, हमको क्यों गरीबों को बाहर कर निकालते हैं? एक हेल्पर की नौकरी है ना कोई, और तो बड़ी कोई नौकरी नहीं है ना। मैडम तो दूसरी होगी, बच्चों को पढ़ाने वाली तो दूसरी होगी ना। इसमें नंबरों का क्या मकसद हो गया? बच्चों को घर के घर से लाना है छोटे बच्चों को, और बच्चों को वापस घर में छोड़ना है, उनकी डाइट बनानी है, उनकी देखभाल करनी है, लैटरिन वगैरह बच्चे को जाना, यही काम है हेल्पर का। और तो कोई नंबरों वाला तो कोई काम है नहीं है। जो नंबर लौटते हैं, कोई बड़ी पोस्ट हो तो भाई चलो जी नंबर वाली वो भी, जो कम नंबरों वाली वो भी ऐसा ही लिख देगी, जो जो ज़्यादा नंबरों वाली वह वो भी ऐसा ही लिखेगी। तो इसमें नंबरों वाली कोई बात ही नहीं है। इसके लिए डीसी साहब से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ मेरी बेटी गरीब है, मैं खुद गरीब हूँ, मैं खुद गरीब हूँ, कोई कमाने वाला नहीं है, मेरी बेटी की मदद कीजिए। मेरी बेटी पाँच साल से काम कर रही है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, उसका पति भी गरीब है, मैं खुद गरीब थी इसलिए बेटी भी गरीब है। प्लीज़ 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 मैं ये कहती हूँ कि मेरी रिक्वेस्ट आप सुने। मैं बहुत दुखी हूँ, पाँच साल से फ्री काम कर रही हूँ। तो इधर ही सेंटर था, सेंटर को दूसरी जगह से नहीं आया हुआ था, इधर ही इधर ही बीस साल से जब से सेंटर खुला हुआ है इधर ही है। तो अब इधर से उठा के दूसरी जगह क्यों ले जा रही?
तो क्या लग रहा है आपने कौन कर रहा है इसके पीछे कौन?
इसका यही समझते हैं कि मैडम ने उन्होंने पैसे दिए इसीलिए पाँच छः दिन में ऑर्डर हो गया एकदम उसका ज्वाइनिंग पड़ गई जी। अब जाओ, हम गरीब हैं, हमारे साथ पैसे नहीं हैं, अब क्या करें, कहाँ जाएं, किससे मांगेंगे, उधार भी नहीं कोई देगा, गरीबों को कोई उधार भी नहीं देता, उनको पता है कि ये वापस नहीं दे सकते हैं। इसलिए प्लीज़ गरीबों की मदद कीजिए, बस मैं और कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, गरीबों की मदद कीजिए बस।